Hello everyone, this is Gaurav, welcome to Granth Education. आज की वीडियो में हम समझेंगे किस तरीके से आप एक outsourcing agreement को ड्राफ्ट कर सकते हैं। जब भी कोई एग्रीमेंट आप ड्राफ्ट करोगे, उसकी स्टार्टिंग करोगे आप उसके नेम क्लोज से, यानी नाम बताओगे, फिर उसके बाद बताओगे जिस दिन वो एग्रीमेंट आपने ड्राफ्ट कर रहे हैं उस दिन डे क्या है, डेट क्या है और प्लेस क्या है। फिर by and between, by and between क्या बता के आप क्या करोगे, जो भी पार्टीज इस एग्रीमेंट में इन्वॉल्व होएगी उसके बारे में डिस्क्राइब करोगे। हमारे केस में दो पार्टीज इन्वॉल्व है, पहली है एबीसी लिमिटेड और सेकंड पार्टी कौन सी है, एक्स वाई जेड लिमिटेड। और जो एबीसी लिमिटेड को हम एग्रीमेंट में किस नाम से बुलाएंगे, फर्स्ट पार्टी के नाम से, और जो x Y Z limited company है उसको किस नाम से बुलाएंगे, सेकंड पार्टी के नाम से। फिर आएगा हमारा रिसाइटल पार्ट, जिसको हम स्टार्ट करेंगे वेयर एज। उससे पहले रिसाइटल क्या होता है, रिसाइटल वो होता है जो हमें ये बताता है कि इस एग्रीमेंट को बनाने की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, यानी मोटिव क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है इस एग्रीमेंट को बनाने के पीछे। तो हमने लिखा फर्स्ट पॉइंट के अंदर लिखा, जो फर्स्ट पार्टी थी उसने एक बुक पब्लिश करी जिसका टाइटल रखा लाइफ ऑफ कंपनी सेक्रेटरी, और जिस इस बुक को हम आगे एग्रीमेंट में बुक बोलेंगे। फिर सेकंड पॉइंट में क्या लिखा, फर्स्ट पार्टी ने ये डिसाइड किया कि हम इस बुक को डिजिटलाइज कर देते हैं, यानी हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट कर देते हैं, साथ में इसको हम कॉम्पैक्ट डिस्क के अंदर इसके कंटेंट को डाल देंगे विथ सर्च इंजन। इसी पर्पस को लेते हुए फर्स्ट पार्टी ने टेंडर इशू कर दिया और after evaluating the various bids को, यानी काफ़ी बिड्स को इवेल्युएट करने के बाद फर्स्ट पार्टी ने शॉर्ट लिस्ट किया सेकंड पार्टी को और उसको ये प्रोजेक्ट अवार्ड कर दिया। फिर आएगा now this deed, now this agreement witnesses as follows, यानी अब क्या है हमारा टेस्ट, टेस्टेटम क्लोज स्टार्ट हो गया। उसमें हम बताएंगे कि इस टोटल कॉस्ट, फर्स्ट पॉइंट में हमने बताया कि इस पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी है, हमारे केस में कितनी है फाइव लाख रुपये। फिर हमने सेकंड पॉइंट में ये बताया कि फर्स्ट पार्टी ने क्या किया, सेकंड पार्टी को कुछ एक अमाउंट दे दी एडवांस में। क्यों दे रहा है, क्योंकि ताकि इस एग्रीमेंट को परफॉर्म किया जा सके। और सेकंड पार्टी ने हमें इंश्योर किया कि इस प्रोजेक्ट को वो सिक्स मंथ के अंदर कंप्लीट कर देगा। और सेकंड पार्टी क्या काम करेगी इस प्रोजेक्ट के अंदर, वो सारे वो क्या करेगी, डिजिटलाइज करेगी बुक को, यानी हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करेगी। इसमें कुछ सारी चीज़ें आएंगी, प्रूफ रीडिंग भी आएगा, स्कैनिंग भी आएगा, टैगिंग भी आएगा अकॉर्डिंग टू सर्च पैरामीटर, और इंडेक्सिंग और मैपिंग भी आएगा। उसके बाद आएगा सेकंड पार्टी ने क्या किया, साथ के साथ वो डेवलप करेगी एक सर्च इंजन को, और उस सर्च इंजन को वो फर्स्ट पार्टी को लाइसेंस कर देगी और उसके लिए वो कुछ भी चार्ज नहीं करेगी लाइफ टाइम। और after completion of the job, तो सेकंड पार्टी क्या करेगी, हैंड ओवर कर देगी अपना सारा काम जो उसने प्रोजेक्ट के जो दिया गया उसको कंप्लीट किया है वो सारा हैंड ओवर कर देगी फर्स्ट पार्टी को। साथ में वो एक सफिशिएंट ट्रेनिंग देगी फर्स्ट पार्टी के द्वारा जो भी मेंबर प्रोवाइड करें, जो भी पर्सन प्रोवाइड करके इसको दे दी जाए तो ट्रेनिंग, ताकि कोई भी इन फ्यूचर कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम आती है तो वो खुद ही फर्स्ट पार्टी डील कर सके। और, और फर्स्ट पार्टी क्या करेगी, जो भी अमाउंट लेफ्ट रह गया, पहले वन लाख रुपीज़ एडवांस दे दिया था, फाइव लाख का टोटल प्रोजेक्ट था, बाकी बैलेंस अमाउंट थी फोर लाख, वो पे कर देगी। अगर कोई डिस्प्यूट अराइज हुआ दोनों पार्टीज़ के बीच में तो उसको सोल्व किया जाएगा आर्बिट्रेटर के द्वारा, और उ-, उस आर्बिट्रेटर को भी अपॉइंट क्या करेगी, फर्स्ट पार्टी और सेकंड पार्टी मिलकर अपॉइंट करेगी। अगर कोई ब्रीच होता है एग्रीमेंट में, कोई भी किसी भी केस में ब्रीच हुआ और जिससे दूसरी पार्टी, एक पार्टी के द्वारा दूसरी पार्टी में कोई भी डिफ़ॉल्ट होने के कारण कोई भी नुकसान हुआ कोई भी, तो उसको क्या करेगा, जो डिफ़ॉल्टिंग पार्टी कंपनसेट करेगी दूसरी पार्टी को। फिर आएगा इन विटनेस वेयर ऑफ, यानी हमारा आ गया टेस्टिमोनियम क्लोज। इससे ये इंडिकेट होता है हमारा एग्रीमेंट, अ, कंप्लीट हो चुका है, यानी अ, कंप्लीट हो चुका है और पार्टीज ने साइन कर दिए हैं, जिसमें in witness whereof the parties have to here to have to sign this day, यानी इस दिन जो एग्रीमेंट हमने डेट बताई है उस दिन उसने साइन कर दिया, और किसकी प्रेजेंस में, विटनेस की प्रेजेंस में, और विटनेस का name, father name, address, signature, ऐसे फर्स्ट पार्टी का सबका डिटेल दे देंगे। Thank you.